Nana patekar जो कि हर फिल्म का एक से दो करोड़ रुपया चार्ज लेते हैं और हर एडवर्टाइजमेंट का एक करोड़, और तो और इनकी नेटवर्थ पचास करोड़ रुपए है। लेकिन नाना आज भी अपनी माँ के साथ वन बी एच के एक छोटे से घर में रहते हैं। ऐसा नहीं है कि वो एक बड़ा घर और अमीरों वाली लाइफस्टाइल नहीं जी सकते, फिर आखिर माजरा क्या है? दरअसल nana patekar फिल्म इंडस्ट्री में आने से पहले काफी गरीबी का सामना किया है। वे दिन का सिर्फ पैंतीस रुपया कमाने के लिए दीवारों पर पोस्टर्स चिपकाने का काम करते थे। उन्हीं का कहना है, पैसा और शोहरत टेम्परेरी होता है, कब हाथ से निकल जाए, इसलिए मैं अमीरों वाली लाइफस्टाइल जीना पसंद नहीं करता। इसी वजह से वे आज भी ऑटो रिक्शा और अपनी पुरानी कार से ही सफर करना पसंद करते हैं और तो और अपनी कमाई का नब्बे परसेंट हिस्सा गरीबों में दान कर देते हैं। Wow, such a great person. Video like, channel subscribe जरूर करना।